लोकतंत्र है ऐसी व्यवस्था शासन की जहां पर भय नहीं हो और जहां पर कैर बराबरी नहीं हो जहां पर कोई दबाव नहीं हो इस समय में देख रही हूं कि प्रेस पर बहुत दबाव है बोलने की स्वतंत्रता नहीं है अभी व्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं है और जहां पर भाईचारा हो, जाती और धर्ब के नाम पर लोगों को बाटा नहीं जाए, तो ये लोगतंत्र है, और इस समय लोगतंत्र के इंशाश्वत मूल्यों पर गुठारा घात हो रहा है, चिंता का विशा है, और तभी हमें लगता है कि लोगतंत्र खद्रे गए, बिल में तो कोई संदेह नहीं है, क्योंकि जो कारवाई हुई है, जिस तरह से हुई है और जिस जल्दिवाजी में हुई है, उसे तो ये स्पश्च हो जाता है, सित हो जाता है, कि सरकार डरी हुई है, भाईभीत है, देश की संपदा, देश की जनता के लिए है, और अगर वो सं पता हमारी भूमी हमारा खनिज बैंकों वे लोगों के जो पैसे है साधारन जनता के वो किसी एक वेक्ति एक द्योग पती के पास चले जाए तो सवाल उठता है और ये ठीक रहेगा उचित रहेगा कि सवाल का जवाब दिया जाए लेकिर भाज़पा सरकार जवाब देने से क कत्रा रही है और जेपीसी की मांग हो रही है लोग सवाय राज्य सवाय के सदस्चियों के सभी समिती बने उससे भी कत्रा रही है इसलिए हम लोगों के मन में यह प्रश्ण उठ रहा है यह वह सोच भी कैसे सकते हैं कि हम OVC का अपमान करेंगे हमारी कॉंग्रेस की जो वा जो पिछड़े हैं, जो गरीब हैं, जो दलित हैं, आदिवासी हैं, उन सब को हम आगे लाएंगे, उनका सम्मान करेंगे, उनके अधिकार उने देंगे, और ये सब तो हम स्वतंतरता के समय से कर रहे हैं, स्वतंतरता अंदोलन के समय से कर रहे हैं, सवाली नहीं उठता है, हम तो सोशल जस्टिस सामाजिक नयाय वाले लोग हैं, तो ये बहुत ही गलत है, इनका सोचना और इस तरह का प्रचार करना भी बहुत दिख्भ्रमित करता है जनता, अवश्य, एक बहुत बड़ा शून्य बन जाएगा वहाँ पर, क्योंकि राहुल गांधी जी जो सामाजिक, आर्थिक, राजनेतिक विशय हैं, जो देश हीद के विशय हैं, जनता से संबनती थे, वो रखते थे, उसमें उनका कोई स्वार्थ देश का भला कैसे हो, तरक्की कैसे हो, जो सबसे आखीर में खड़े हुए विक्ती हैं, उनको अब कैसे आगे लाएं, ये सवाल उठते थ हैं, तो अब जब वो नहीं उठाएंगे, तो ऐसे लोगों की आवाज कौन बनेगा, वो एक सशक्त आवाज थे, अभी भी हैं, नहीं वो दिश्कासित कर दिये जाएं, जो अभी भी वो सशक्त आवाज हैं, सब कुछ करने के लिए तयार हैं, जो भी कुर्बानी देनी हम तो वदंत्रता आंदोलन वाले लोग हैं, उस समय भी हमने हमारों जो पूर्वेश्थे, उनों ने गुर्बानिया दी, हमने उनसे सीखा है, तो हम गुर्बानी देने के लिए तयार हैं